हालो फ्रेंड्स वेलकम तो लास्ट पार्ट आफ चाप्टर नंबर सिक्स क्लास ट्वेल्थ हिस्ट्री नाओ इन दिस पार्ट वे अगुएंग तो कॉंटिन्यू थे तिंग्स अबाउट कबीर हमने सबसे पहले पढ़ा कि कौन कौन सी गरंतों के अंदर उनकी कॉंपोजेशन को लिखा गया है प्रिजर्व किया गया है उसके बाद उनकी लांगजिस बहुत तरीके की यूज़ करते थे परन्तु दो में थी ठीक है संत भाशा और उलट बन्सी उसके बाद हमने ये परना है कि जो कबीर हैं वो अल्टिमीट रियालीटी के बारे में क्या बताते हैं मतलब गौड के बारे में क्या बताते हैं कबीर जो हैं वो भगवान को अल्ला, खुदा, हजरत, पीर, अलक, अलक मतलब जिने देखा ना जा सके, अन्सीन, उसके बाद निराकार, फॉर्मलेस, जिसका कोई शेप ना हो, ठीक है, ब्रामन, अत्मन, ये सारे वर्ड्स यूज़ करके जो है, अल्टिमेट रियालिटी को स सारे नामों से बुलाते हैं, उसके बाद हमारे दो और शब्द यूज़ किये गए हैं, बाए कबीर, एक है शबद और दूसरा है शुन्य, शबद मतलब सेंग्स और शुन्य मतलब एम्टीनेस, मतलब कुछ भी ना होना, ठीक है, अब उनकी आइडियोलोजी के बारे में हम पड़ते हैं, ठीक है, ये जो क्वेशन है वो एट मार्क्स में आ जाता है, इसलिए आप ध्यान से देखिए, तो जो कबीर है, वो बिलीव रखते हैं मोनो थिजम के अंदर, मोनो मीन्स वन और थिजम मतलब भगवान, ठीक है, तो एक ही भगवान में विश्वास रखते है और आइकोनो क्लास में भी इनका पूरा सेथ है, मतलब कि जो लोग मूर्तियों की पूजा करते हैं, उस चीज़ का खंडन करते हैं, कबीर की मूर्तियों की पूजा सही तरीका नहीं है, भगवान की पूजा करने का, ठीक है, तो आपको पता है, जो इसलाम है, वो भी इन द वो इस चीज को यूज करके हिंदूआं को बताते हैं कि अपनी polythism मतलब बहुत सारे भगवान, poly means many, ठीक है? बहुत सारे भगवानों की पूजा करते हैं हिंदू और idol worship भी करते हैं, मूर्तियों की पूजा भी करते हैं, तो हिंदूआं को ये चीज बंद करनी चाहिए, they should learn this particular thing from Islam ठीक है उसके बाद जो कबीर है वो कहते हैं कि जो सूफी हैं वो जिक्र करते हैं मतलब divine names का recitation करते हैं और इश्क करते हैं भगवान से मतलब love करते हैं तो ये चीज जो है हिंदू के जैसी ही है जैसे हिंदू जो है नाम सिमरन करते हैं तो ये दोनों चीज़ें सेम हैं उनकी ideology के accordingly अब जो कबीर हैं वो एक inspiration है उन लोगों के लिए जो की actual में जो religious चीज़ें चल रही हैं उनके against आवाज उठाते हैं ठीक है जैसे आप देख सकते हो कबीर जो है वो हिंदू के against भी बोलते हैं और कई जगा Islam के against भी बोलते हैं वो कहते हैं जो Muslim हैं वो सुबह सुबह इतने मतलब जैसे उनकी कुरान होती है सुबह सुबह तो वो बहुत जोर से बोलते हैं तो उस चीज़ को कबीर जो हैं वो कहते हैं वो ठीक नहीं है कि भगवान को बिलकुल शान्ती में ही हम पा सकते हैं ठीके तो ये उन लोगों के लिए इंस्पिरेशन है जो की प्रेजेंट रिलीजिस चीजों के ऊपर क्वेशन उठाते हैं और आज के टाइम में जो अवध सूफीज हैं मतलब उत्तर प्रदेश के सूफीज हैं वो अभी भी कबीर के लिए बहुत जादा डिवोटेड हैं उनकी कॉमपोजिशन की बहुत जादा रिस्पेक्ट करते हैं ठीके अब हम क्या शौर हैं जो हमें मिली हैं जितनी भी कॉमपोजिशन क्या वो कबीर की ही हैं क्यों हम ऐसा कह रहे हैं क्योंकि जो कबीर की कॉमपोजिशन ह जंदर जो हैं बननी शुरू हुई थी मतलब कि उनके डेथ के 200 साल बाद तो वो तो उनके फॉलोवर्ज ने लिखी है तो हम कैसे पता करते हैं कि ये कबीर की है या नहीं जो हिस्टोरियन थे वो देखते हैं कि किस टाइप का स्टाइल है और क्या यूज़ यूस की गई है उसके अकॉर्डिंगर हम बता सकते हैं कि है की ये कबीर द्वारा लिखी गई है या फिर नहीं अब जो कबीर हैं उनकी personal life के बारे में थोड़ा जान लेती हैं कि उनका actual में religion क्या था ठीक है जो वैशनवा traditions है मतलब कि जो हमें Vishnu के जितने भी परंपराई हैं उनकी जो text हैं उससे हमें पता चलता है कि जो कबीर हैं वो एक हिंदू थे ठीक है जब कबीर बड़े हो रहे थे तो उन्हें जो है संभाला जुलाहाज नाम के community ने जुलाहाज का मतलब है वो लोग जो की weaving का का काम करते हैं ठीक है कपड़ा बुनने का काम करते हैं तो ये जो जुलाहाज थे जिनोंने कबीर दास को बड़ा किया था ठीक है वो जो है इन्होंने अपना religion change किया था Islam ठीक है तो मतलब कि जुड़ाहास जो थे वो मुस्लिम थे परन्तु जो कबीर है वो by birth हिंदू थे ठीक है अब बात आती है कि कबीर जो है उनके कौन preceptor थे preceptor मतलब गुरू कौन थे ठीक है जो वैशनवा ट्रेडिशन है वो कहते हैं कि जो रामा नंदा है वो कबीर के गुरू थे ठीक है परन्तु कबीर कहीं पर भी राम नंदा का नाम नहीं रेते अपनी composition में ठीक है परन्तु वो दो words जरूर यूज करते हैं गुरू और सद्गुरू ठीक है तो इससे हमें उनकी life के बारे में बता चला अब देखिए हमने जितना भी पढ़ा है उसके base पर ये 3 questions हैं आपके पस ठीक है आप इन्हें पढ़िए और देखिए कि आपको बिलकुल clarify हो रहा है क्या answers है और comment section में बता दीजिए ठीक है तो आप pause करके देख सकते हैं first question tick the correct है second भी tick the correct है और third जो है ये दोनों तो one marks के हैं जो third question है वो eight marks का है इसके अंदर देखो जब भी question पढ़ रहे हो ना at least two times तो आपको पढ़ना है ताकि आपको बिलकुल clarify हो जाएगी question में पूछा क्या है सबसे main चीज होती है question को समझ लेना तो देखिए इसके अंदर आपको eight marks का है describe the relations between state and bhakti and sufi traditions देखो आपने state और bhakti traditions के बीच में relation पढ़ा है और state and sufi traditions के बारे में भी बढ़ा है तो आपको क्या है ये दोनों topic को explain करना है कि relation between the state and bhakti relation between the state and sufi इन दोनों का आपको explanation देना है और दोनों के चार-चार marks होंगे तो question को बिलकुल ध्यान से पढ़ना है ठीक है तो ये दोनों question का आप comment section में बता दीजे अब हम अगले poet saint के बारे में पढ़ेंगे जिनका नाम है बाबा गुरु नानक ठीक है इनके उपर आपका question भी आया है आपकी इस year 2021 के sample paper में तो ध्यान से देखेंगे ठीक है इनका जो worth है वो हुआ था 1469 के अंदर ठीक है और इन्होंने अपनी body को छोड़ दिया था इन 1539 ठीक है कैसे लर्न कर सकते हैं 14, 15, 16, 9 6 का half करोगे 3 और पिछी 9 लगा देने ठीक है अब उसके बाद इनका birth इनके life के बारे में जानते हैं इनका birth हुआ था एक हिंदू family के अंदर जो की एक merchant family थी merchant family means विपारियों की family थी ठीक है कहाँ पर हुआ था इनका जनम ननकाना साहिब के अंदर ठीक है ननकाना साहिब जो है एक village है रावी रिवर के पास और ये जो village है वो पंजाब का पार्ट था ठीक है जहाँ पर जादतर मुस्लिम लोग ही रहा करते थे ठीक है अब इनकी जब ये बड़े हुए तो इनकी फैमिली ने accountant बनने की जो है training दी क्यों क्योंकि हमारे merchant family थी तो उन्होंने इने भी accountant बनने की जो है training दी इन्हें partial language आती थी और जो बाबा गुरु नानक है उनकी बहुत young age पर शादी करा दी गई थी पर अन्तो इन्होंने अपनी life जो है जादतर सूफीज और भकताज के साथ बिताई है ठीक है अब बाबा गुरु नानक की ideology के बारे में हम पढ़ते हैं ये support करते हैं निर्गुन भकती को ठीक है निर्गुन का मतलब की जो बगवान है उसे मूर्ति की उसमें नहीं पूझना ठीक है उन्हें जो है एक शक्ति की तरह उनके लिए प्रेव करना है ठीक है तो he supported न मतलब यग्यतप ठीक है then ritual baths मतलब की लोग जो ऐसे जाते हैं थी त्यात्रा पर और गंगस नान करके आते हैं ये सब कुछ ठीक है उसके बाद image worship के अगेंस्ट है austerities मतलब जो हमारे जब हम तपस्या करते हैं उसे austerity बोलते हैं then हमारे जो scriptures हैं हिंदू के भी और Muslim के भी इन अब ये जो हैं God को रब बोलते हैं रब जो है उनके accordingly उनका कोई gender नहीं है और कोई form भी नहीं है ठीक है शबद के थ्रू जो है बाबा गुरु नानक भगवान को याद करते हैं शबद का मतलब है divine names ठीक है और ये पंजाबी language में कुछ ऐसे शबद लिखे जाते थे मतलब क जाते थे ठीक है जो बाबा गुरु नानक के followers हैं वो रबाब बजाते थे रबाब एक instrument है ठीक है सितार की तरह उसके बाद इनके जो followers हैं उनकी एक community बन गई थी ठीक है with time जो है community develop हो गई थी और जो गुरु नानक देव जी हैं वो believe करते हैं congregational worship मतलब जब collectively हम worship करते हैं उ उसका जादा impact पड़ता है ठीक है जो लोग आते हैं जो ये community है उसे संगत बोलते थे ठीक है और ये जो संगत है वो collectively recitation करती थी शबद का ठीक है अब उसके बाद हम पढ़ेंगे कि कौन सी scripture है हमारी सिक धर्म की अब दीखिए बहुत interesting चीज़ है आपको पता चलेगी अब बाबा गुरु नानक देव जी ने कोई भी religion की स्थापना नहीं करी थी ये बात याद रखने वाली है first number के जो गुरु है वो बाबा गुरु नानक देव जी है उनके बाद जो है नो गुरु और आते है ठीक है मतलब total में 10 गुरु है सिखिजम के अब क्या हुआ कि जो हमा बाबा गुरु नानक है उन्होंने अपने बात जो है गुरु अंगत देव जी को second preceptor बनाया था प्रिसेप्टर मतलब गुरु ठीक है teacher अब जो गुरु अंगत देव जी है और बाकी के third, fourth and fifth गुरु जो है ठीक है इन five गुरु की ठीक है फिफ्ट गुरु ने क्या किया जिनका नाम गुरु अरजन देव जी था इन्होंने पांचो गुरुओं की जो composition है वो एक book बना ली ठीक है compile कर लिया जिसका नाम रखा गया आदी गरंथ साहिब ठीक है आदी गरंथ साहिब के अंदर क्या है पांचो गुरुओं की composition है और compile किया गया है बाए गुरु poets की compositions add की गई है बाबा फरीद जो की एक सूफी थे रवी दास जिन्हें राय दास भी बोलते हैं और कबीर ठीक है तो हमारे total eight people की eight great personalities की composition जो है वो आदी गरंथ साहिब के अंदर जो है वो collectively लिखी गई है ठीक है उसके बाद और हमारे गुरु आई और जो हमारे दसमें गुरु गोविन सिंग जी उन्होंने क्या किया जो गुरु तेग बहादर सिंग जी की compositions है वो आदी गरंथ साहिब के अंदर जो है add कर दी ठीक है तो हमारे ये सारा और गुरु तेग बहादर जी जो की ninth गुरु थे उनकी compositions को collectively बोला जाता है गुरु गरंथ साहिब ठीक है और हमारे nine ठीक है तो गुरु गोविन सिंग जी ने compile की थी और गुरु तेग बहादर जी की भी इनमें add कर दी गई थी गुरु गोविन सिंग जी ने खालसा पंथ की जो है establishment की थी खालसा पंथ का क्या मतलब है army of the pure ठीक है अब जो खालसा पंथ को follow कर रहे हैं उन लोगों को पांच चीजें जो हैं अपने साथ रखनी है ठीक है इसके five symbols हैं ठीक है जो भी person follow कर रहा है उसे पांच चीजें करनी पड़ती है उसके पांच symbols होते हैं uncut hair, dagger, comb, steel bangle and pair of shots ठीक है तो ये आपको learn करके रखना है तो जो आपके पास question आया ना उसके अंदर relevance भी पूछिए तो पहले आपको ये सब कुछ explain करना है उसके बाद आप क्या कोगे कि जो बाबा गुरु नानक देव जी की जो ideology है वो बहुत ज़दा simple है और logical है क्योंकि वो निर्गुन भक्ती में विश्वास रख रहे हैं ठ उसके बाद मीरा बाई जो मीरा बाई है वो 15th to 16th century की एक poet saint है ठीक है इनका जो जादतर life है उसके बारे में कैसे हमें पता चलता है दाट इस त्रू बजन्स बजन्स जो की मीरा बाई ने जो है एक टाइम पर गाए थे और उनके followers ने जो है आने वाले समय में लिखे थे ठी ठीक है एक्चल में ये एक princess थी राजकुमारी थी राजपूत प्रिंस थी जो की मर्टा मर्वार जो जगा है वहां की रहने वाली थी अब क्या हुआ कि इनकी जो है forcefully शादी करा दी गई विद्ध सिसोधिया प्रिंस ठीक है सिसोधिया क्लैन के एक राजकुमार के साथ नी मेवार आर नहीं आएगा मेवार की प्रिंस थे जो कि राजस्थान के अंदर एक जगा है ठीक है तो अब जो मीरा बाई हैं वो नहीं चाहती थी कि मैं इस मतलब घर गरेहस्ती के अंदर जो हूँ वो हो जाऊं और मैं अपने जो प्रभू हैं जिनका जिनें वो कृष्ण मा की कि जो मीरा बाई हैं उन्हें पॉइजन कर दें कि ताकि ये हमारी बात तो नहीं मान रही है ठीक है तो ये जो हैं किसी तरह उस राज महल से उस पैलेस से भाग जाती हैं और शी डिसाइडस टू बी अ वांडरिंग सेंट मतलब वो पैलेस की जो प्लेजर है उसे छोड़ वो जो हैं बाहर चली जाती हैं ठीक है वो बहुत से सोंग्स जो हैं उनकी कॉम्पसिशन करती हैं अब कहा जाता है कि इनके जो प्रेसेप्टर है इनके गुरु जो है वो रिय दास थे मतलब रवी दास जो कि आक्टॉल में एक लेधर वर्कर थे तो आप देख सकते हो कि जो मीरा भाई नहोंने कास्त सिस्टम के आगेंस्ट काम किया था ठीक है तो नहोंने पैलेस के प्लेशर्स को छोड़ कर उनोंने डिसाइड कर लिया कि मैं वाई रोब्स मतलब वाईट क्लॉज जो हैं वो डाला करूंगी जो की एक विड़ो की निशानी होती है और या फिर सैफरों रॉब्स डालने हैं उन्होंने मतलब की एक रेननसियेटर जिसने त्याग कर दिया है वर्ड का वो सैफरों मतलब जैसे केसरी रंग जो होता है वैसे कपड़े डालते हैं ठीक है अब जो हमारे फॉलोवर्स हैं मीरा भाई की as such कोई क्यम और राजिस्तान की लोग हैं थिके अब फूर्थ point saint हैं शंक्रा देव डिके शंक्रा देव की जितनी भी teaching हैं उसे भगवती धर्म बोलते हैं क्यों क्योंकि जो उनकी ज़ादातर teachings हैं वो आई हैं भगवत गीता से और भगवत पुरान से तो इनकी teachings को भगवती धर्मा बोलत सालते थे नाम किर्तन मींस रेसिटेशन ऑफ दे नेम्स ऑफ दे लॉड ठीक है इन सत्संग मतलब कि जब जो काफी सारे डिवोटीज आते हैं उन सभी कलेक्टिव बॉड़ी को सत्संग बोलते हैं ठीक है जब वो नाम किर्तन कर रहे हैं और यह 17 मतलब मुनस्ट्री बनाने के की बात को सपोर्ट करते हैं और इनकी जो ज़ादातर कॉमपोजिशन हैं वो लिखी गई है कीर्तन घोश के अंदर अब हम आ गए हैं अपने लास्ट टॉपिक पर जिसका नाम है रीकंस्ट्रॉक्टिंग हिस्ट्री जॉफ रिलीजिस ट्रेडिशन मतलब जब स्कॉलर्स ज जो हैं बसावना द्वारा लिखे गए बहुत इजी भी होते हैं पर अंतो बहुत डिफिकल्ड भी होते हैं जैसे पर्शियन लैंग्विज के अंदर जो फर्मान है अकबर रूलर्स के ठीक हैं सेकिन जो प्रॉब्लम है वो ये है कि जो चेंजिस हो रही है देखिए आज भ आफ्टर हो गया है अगर मन करता है एंसी आटी पढ़ने का तो पढ़ लीजिए अधरवाइज ओल इस वेल सो बाइबाए